एक फौजी का दर्द क्या होता है दिखाना चाहूंगे उन कुर्सी वालों को एक फौजी की मजबूरी हमें मत छुटी दो मत भत्ता दो बस काम यही अग करने दो चाहे वेता नाधा कर दो पर कुट्टों में गोली भड़ने दो उन कुट्टों में गोली भड़ने दो हर हर म नारा सिर के पार गया को एक दो कोड़ी का सेफ़ादी इक सैंडिक को थपड़ मार गया अरह थपड़ कहा हम उन्हें गद्दारों के इतने भी मजबूर नहीं हं भारत माखे सैनिक है कोई भारी के मजदूर नहीं हां तो कश्मीर उन्हें देदो अरे सुलत दिल्ली वालो या तो कश्मीर उने देदो या आर बार का काम करो अब सेना को तो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम दिल्ली में आराम करो इस राजनीती ने घाटी को सरदर्द बना कर छोड़ा है भारत के वीर जवानों को नमर्द बना कर छोड़ा ह हैं भारत मां का आजल स्वच रहे हम गागी भी बन सकते हैं दिली गड़ियों ही मौन रही भागी भी बन सकते हैं एक मां कश्मीर में बिठने वाले अपने फॉजी बेटे से कहती है कि फोन किया मारे बेटे को दूने ना कटाई है तेरी बेहना से सब कहते हैं बुझदर तेरा भाई है अरे बेटा ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्या लाचारी थी कुछकुत्तों की टोली तुम सब शेरों पर भारी थी गिंडर बेटा पैदा करके मेरे कोख लजाई है तेरी पहना से सब कहते बुजदिल तेरा भाई है वो खौजी अपनी मा की बात सुनके कहता है कि मा इतना भीला चार नहीं था मा मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुप़ी बहुत जरूरी थी मा चुप़ी बहुत जरूरी थी सरकार ही पितवाती है मा हमको उनक सब्सक्तारों से गोली का आदेश नहीं है दिली के दर्वारों से गिन गिन कर मैं बदला लूंगा कसम आज ये खाता हूं तू गुडियास से कह दे ना बुजदिल उसका भाई है अनौनी होने से पहले फैला दो इन बातों को अगर बहना के सचे भाई हो तो बता दो इन बात कि ये